और वहीं भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड आज बेहद ही अहम बैठक करने जा रहा है। इस बैठक में बीसीसीआई के अधिकारी आईपीएल टी ट्वेंटी वर्ल्ड और घरेलू cricket पर चर्चा करेंगे। आपको बता दें, दरअसल भारत में कोरोना वायरस के कहर ने बीसीसीआई की मुश्किलें बढ़ा रखी हैं। बीसीसीआई आज होने वाली मीटिंग में वर्ल्ड कप की मेजबानी अपने पास रखने की तारीख खोजने की कोशिश करेगा। तो वहीं आपको बता दें कि सामने आई जानकारी के मुताबिक बीसीसीआई इंटरनेशनल cricket काउंसिल के सामने सिर्फ तीन शहरों में वर्ल्ड कप के आयोजन की पेशकश कर सकता है। मुंबई, पुणे और अहमदाबाद वो तीन जगह हैं जहां इस साल T20 world cup खेला जा सकता है। तो वहीं आपको बता दें, बीसीसीआई वर्ल्ड कप पहले नौ वेन्यू घोषित किए गए थे, लेकिन जितनी ज्यादा यात्रा खिलाड़ी करते हैं कोरोना वायरस का खतरा उतना ही ज्यादा बढ़ जाता है। खिलाड़ी अधिकतर समय बायो बबल में सुरक्षित रहें और उन्हें ज्यादा यात्रा नहीं करनी पड़े, इसीलिए बीसीसीआई की तरफ से जो है आपको बता दें कि बीसीसीआई सिर्फ तीन स्थानों पर ही अब वर्ल्ड कप के आयोजन का प्लान बना रहा है। बीसीसीआई हालांकि वर्ल्ड कप के आयोजन के लिए बैकअप प्लान भी तैयार करेगा। अगर भारत में वर्ल्ड कप का आयोजन नहीं होता है तो बीसीसीआई यूएई को बैकअप के तौर पर पेश कर सकता है। वहीं आपको बता दें, यूएई में तीन मैदान हैं और वहां कोरोना के कहर के बीच पिछले साल आईपीएल का सफल आयोजन हुआ था। बीसीसीआई की मुश्किलें असल में आईपीएल के स्थगित होने की वजह से बढ़ गई हैं। बीसीसीआई ने आईपीएल के चौदहवें सीजन की बेहद सफल शुरुआत की थी। तो वहीं आपको बता दें, मुंबई और चेन्नई में 20 दिन तक टूर्नामेंट बिना किसी परेशानी के चला, लेकिन जैसे ही खिलाड़ी दिल्ली और अहमदाबाद पहुंचे तभी मामला गड़बड़ हो गया। दोनों स्थानों पर कई खिलाड़ियों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद आईपीएल के चौदहवें सीजन को स्थगित कर दिया गया था। वहीं हांगकांग में लोगों के वैक्सीनेशन के लिए प्रोत्साहित करने के लिए लॉटरी में अपार्टमेंट का ऑफर दिया जा रहा है। हांगकांग का डेवलपर कोविड 19 वैक्सीन लगवाने वाले लोगों को प्राइस के रूप में 14 लाख डॉलर का अपार्टमेंट दे रहे हैं, क्योंकि ये काफी लोग वैक्सीन के लिए उत्सुक नहीं हैं। आपको बता दें, सीनो ग्रुप के एनजी टैंगफोंग चैरिटेबल फाउंडेशन और चीनी एस्टेट होल्डिंग्स लिमिटेड क्वान टोंग क्षेत्र में अपने ग्रैंड सेंट्रल प्रोजेक्ट में नए अपार्टमेंट का ऑफर दे रहे हैं। वैक्सीन की दोनों डोज लेने वाले हांगकांग के रेजिडेंट चार सौ उनचास वर्ग फुट के अपार्टमेंट के लिए ड्रॉ के पात्र हैं। बता दें, सीनो ग्रुप हांगकांग में लिस्टेड डेवलपर सीनोलैंड कॉरपोरेशन की पेटेंट कंपनी है। ये बात तब सामने आई जब सरकार ने कहा कि वो अनयूज्ड वैक्सीन डोज के डोनेशन सहित कई विकल्पों स्टडी कर रही है, क्योंकि इनमें से कुछ वैक्सीन अगस्त में एक्सपायर होने वाली है। हांगकांग की सरकार जो है, आपको बता दें, हांगकांग की सरकार एक बार फिर से बार खोलने और क्वारंटीन पीरियड को कम करने जैसी नीतिगत प्रोत्साहन देकर लोगों को अपने शॉट्स लेने के लिए प्रोत्साहित करने का काम कर रही है। दुनिया भर में वैक्सीन की बढ़ती मांग के बीच चीफ एग्जीक्यूटिव कैरी लेम ने टीकाकरण रेट को बढ़ावा देने के लिए किसी भी नगद या दूसरे तरह के इंसेंटिव की बात को खारिज कर दिया है। तो वहीं हांगकांग के 75 लाख की आबादी में से केवल 12.6 प्रतिशत को फुल वैक्सीनेट किया जा सका है, जबकि इसके पड़ोसी वित्तीय केंद्र सिंगापुर में 28.3 प्रतिशत आबादी को वैक्सीनेट किया जा चुका है। हांगकांग में एक फ्री अपार्टमेंट का ऑफर आकर्षक होना तय है, क्योंकि यहाँ प्रॉपर्टी की प्राइस बहुत ज्यादा है। अमेरिका के न्यूयॉर्क, ओहियो, मैरीलैंड, केंटकी और ओरेगन में वैक्सीन लेने वाले रेजिडेंट्स के लिए भी लकी ड्रॉ का ऑफर दिया जा रहा है।